नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. इस संसार में अगर पैसा नहीं है आपके पास तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि बिना पैसे के कोई चेयर भी बैठने को नहीं देता, यानी कोई इज्जत नहीं देता, कोई ढंग से बात नहीं करता। तो आज हम एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे। जब पैसे की तंगी होती है तो हम परेशान हो जाते हैं। अब पैसा बढ़ाने के लिए, पैसा पाने के लिए हम कभी-कभी बहुत सारे प्रयोग करते हैं, लेकिन अगर हम प्रकृति के करीब जाएं तो धन प्राप्त करने के, जैसे कि पहले के ज़माने में लोग तांत्रिक क्रियाएं या टोने टोटके ज़्यादा करते थे, क्योंकि ऐसा करने से कहीं ना कहीं उन्हें गड़ा धन, आकस्मिक धन प्राप्त होता रहता था। तो आज हम ऐसा ही कुछ आपको बताएंगे जो आपके जीवन की मुश्किलों को दूर करेगा, ऊपरी बला, हवा, परेशानी से भी बचाए रखेगा, नकारात्मक ऊर्जाओं से सुरक्षित बनाए रखेगा। क्योंकि ये जो आज हम आपसे बताने वाले हैं वो जड़ के बारे में, क्योंकि प्रकृति में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाने वाला है, निगेटिविटी को समाप्त करने वाला। सकारात्मक ऊर्जा का मतलब ये होता है सुख, और सुख कहाँ से आएगा? पैसे से। तो आज हम आपके साथ जुड़े हैं काला धतूरा। काला यानी कि जो धतूरा दो तरह का होता है, एक सफ़ेद एक बैगनी। तो जो बैगनी वाला धतूरा है, गहरे बैगनी रंग का, इसके जड़ का प्रयोग बहुत सारी तंत्र क्रियाओं में किए जाते हैं। और घर में अगर आप इसको ले आते हैं और विधि पूर्वक, वैसे तो देखिए इस धतूरे के जड़ के बहुत सारे प्रयोग हैं, लेकिन आज हम आपको दो प्रयोग बताएंगे। पहला तो धतूरे का जड़ अगर आप आश्लेषा नक्षत्र में लाते हैं तो घर में सांपों का भय नहीं होता, यानी सर्प आपके घर में प्रवेश नहीं करते। अगर प्रवेश भी कर जाए तो नुकसान नहीं पहुंचाते। इसको लाकर प्रेम से अपने पूजा स्थान पे रख दें। और दूसरा प्रयोग, कभी-कभी क्या होता है, आप लाख प्रयास कर लो लेकिन कोई आपके भाग्य को बांध देता है, आपके घर को बांध देता है, आपके रोजगार को बांध देता है। बांध देना का मतलब बरकत नहीं होना। लाख प्रयास कर लो पर पैसे की तंगी हमेशा रहती है, सुख चैन खो जाता है। तब काला धतूरा का जड़ थोड़ा सा उसको आप निकाल कर ले आए, थोड़ा सा, पूरा पेड़ नहीं उखाड़ना। अब गहरे बैंगनी रंग का जो होता है उसी का लाना है। लाएंगे कब? किसी भी रविवार या मंगलवार के दिन लाकर अपने घर में किसी भारी वस्तु से दबा कर रख दें। भारी वस्तु यानी कि किसी लोहे से, आपके घर में बक्सा है उससे दबा दें, आपके घर में कोई भी भारी वस्तु पड़ी हुई है उससे दबा के साइड में रख दें, उसको हिलाइए डुलाइए मत, पड़े रहने दें। आपके घर में सुख चैन बढ़ेगा, धन की वृद्धि बढ़ेगी, ऊपरी बला बाधाएं वो बाहर से ही निकल जाएगी, दूर चली जाएंगी। और अगर आप रवि पुष्य नक्षत्र में इसको लेकर आते हैं तो धन की मुश्किलें दूर होने लगती है या दूर हो जाती है। तो आप एक छोटा सा प्रयोग इसको जरूर करें, फिलहाल बिता लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।